वेपार वेवसाय नहीं चल रहा हो, नोकरी सर्विस नहीं मिल रही हो, बहुत तकलीप हो, साथ बेल पत्री केसर को घिस कर चंदन मना कर, बेल पत्री पर बीच वाली पत्ती पर ओम लिखना है। दोनों पत्तियों पर भी एक आद्धिशक्ती जगदंबा के नाम की केसर की बिंदी लगाना है, दूसरे में श्रिगणे श्रिद्धी सिद्धी के नाम की बिंदी लगाना है, शिवजी पर समर्पित करते जाना। शंकर को चड़ा तेजा। सोमवार की अश्टमी के दिन भगवान शंकर को बेलपत्र समर्पित जरूर करना चाहिए। वो भी शाम के समय पर। आप लोग तो जानते होंगे कि समवार की जो अश्टमी होती है, शंकर और पारवती के मिलन का दिन होता है। किसके मिलन का है? जम के बोलिये। शिव और पारवती के मिलन का दिन होता है समवार की अश्टमी का दिन। साल भर में लगवक चार या पाँच सुम्बर के श्टमी पढ़ती, इससे जादा नहीं पढ़ती, पर भाग्यशाली हो आप सब अपकी बार तो लाइन से दो बार पढ़ रही है, साथ एक 27 दिसंबर की पढ़ना चाहिए और एक 10 जनवरी की पढ़ना चाहिए, जातक ऐसा उम जावती के मिलन का दिन होता है, सुम्बर के श्टमी, इसमें मा जगजनी, जगदंबा अपनी चोसट योगनियों को लेकर, शंकर भगवान के स्तान ने नत्य करती है, जब सुम्बर के श्टमी पढ़ती है, जैसे शिवरात्री का महत्व होता है, उसी तरह सुम्बर के जब शल्ड़ को भगवान के सामने नत्य करती हैं, तब भगवान शिव उठकर खड़े होकर उन शल्ड़ को अपने हस्त कमल पर धार्ण करती हैं और हस्त कमल पर धारन करते हैं, तब उन चोसट योगनियों को लच्मिया प्रदान करते हैं, लच्मि मात्ता को उन चोसट योगनिया दी जाते हैं, लच्मि मैया उन चोसट योगनियों को भगवान विश्णु के पास ले कर जाते हैं, भगवान नरेंट उन चोसट योगनिय ब्रह्मा देव के पास ले कर जाते उन चोसट योगनियों को ब्रह्मा जी ब्रह्मानी को प्रदान करते हैं ब्रह्मानी उस चोसट योगनियों को ले जाकर मा जगजनी आद्धिशक्ती को देती हैं आद्धिशक्ती उन चोसट योगनियों को ले जाकर शिव को समर्पित करती शंकर भगवान की कथा करती है सौंबार की अश्टमी पढ़ने वाले दिन अगर बेलपत्र पर कैसर का भाग लगाकर ओम लिखकर कैसर का ही तिलक लगाकर माधिशक्ति गणेजी रिद्धी सिद्धी के नाम से साथ बेलपत्र शिव को समर्पित करकर लाल वस्त्र में उसको ब आगा देगा आपकी संपदा की और आपका हाथ पकड़ लेगा सौंबार की अश्टमी शिव को रिज्धाने की बगवान शंकर को मनाने के लिए शिव को प्राप्त करने का एक साधन है